Hello friends, welcome back in my new video, myself S K Tikrwal. और इस वीडियो में अपन लेके आए हैं एक NOTIFICATION के बारे में डिस्कस करेंगे कि इस NOTIFICATION में जो एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल है उन्होंने अभी हाल ही में एक NOTIFICATION जारी किया है जिसमें PRINCIPAL, VICE PRINCIPAL, PGT और TGT की जो रिक्वायरमेंट है उसका एडवर्टाइजमेंट दिया गया है। अभी अपन उसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि जो भी स्टूडेंट्स हैं जो PGT में अप्लाई करना चाहते हैं या फिर काफ़ी ऐसे टीचर्स या सर हैं जो PRINCIPAL या VICE PRINCIPAL में अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए वा तो उनके लिए काफ़ी बेहतर या काफ़ी अच्छा चांस वाली वैकेंसी है। इस वैकेंसी के बारे में अपन डिस्कस करेंगे। और ये जो एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल जो है वो अपने इंडिया के 17 या 18 स्टेट के अंदर इस्टेब्लिश हैं, जो अपने राजस्थान में भी काफ़ी जगह इस्टेब्लिश है। राजस्थान में अप्रोक्स से 10 या 12 के आसपास स्कूल है अपने। तो अभी इसके बारे में अपन डिस्कस करेंगे कि कितनी कितनी पोस्टें जो हैं वो निकली हुई है। इसमें से देखें अपन, सबसे पहले अपन देखें इसकी जो इन्फॉर्मेशन है या इम्पोर्टेंट डेट है इनकी, वो देखें अपन। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन की डेट है वो 1 अप्रैल से लेकर 30 अप्रैल 2021 तक की है। इसके अलावा इसकी जो पेमेंट की है वो इसमें दे रखा है transaction credit card, debit card या नेट बैंकिंग यूपीआई के द्वारा भी अपन कर सकते हैं, जो 1 मई 2021 तक कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें जो फीस स्ट्रक्चर अपन देखें, जो PRINCIPAL या VICE PRINCIPAL की जो पोस्ट है उनके लिए 2000 रुपये है एप्लीकेशन फॉर्म फीस, और PGT और जो TGT है उसके लिए 1500 रुपये फ़ीस है। इसमें भी अपन आगे जाके देखेंगे डिवाइड कैटेगरी वाइज कि कौन सी कैटेगरी में कितनी फ़ीस की स्ट्रक्चर है, वो आगे अलग-अलग डिफाइन किया गया है। इसमें जो करेक्शन का दे रखा है, correction in particular application form on website only, तो ये भी इसमें करेक्शन का टाइम है वो दिया हुआ है कि 4 मई से लेकर 6 मई तक इसमें आप करेक्शन कर सकते हो, और एडमिट कार्ड या फिर जो एग्जामिनेशन है उसका आपको नोटिफाई कर दिया जाएगा। आगे अपन देखें टाइमिंग ऑफ एग्ज़ाम। एग्ज़ाम जो है वो 2 शिफ्ट में की जाएगी, 9 से सुबह 12 तक और सेकंड शिफ्ट में 3 से शाम 6 बजे तक। तो ये आगे इसकी डिटेल जो है वो भी आपको आगे आपको मिल जाएगी। इसके साथ अपन देखें, अपन इस वैकेंसी के बारे में मेन मेन जो डिटेल है उसके बारे में अपन देखते हैं खाली।
जैसे अपन देखें यहाँ पे पोस्ट डिटेल दे रखी है, लेवल पे दे रखा है। जैसे PRINCIPAL की पोस्ट है तो इसमें लेवल 12 है और VICE PRINCIPAL है लेवल 10 है और पोस्ट ग्रेजुएट टीचर जो है उनकी जो पे स्केल है वो लेवल 8 है और TGT की जो पोस्ट है उसमें लेवल 7 है। अब सबसे पहले इसमें जो ये दे रखा है, जैसे PRINCIPAL की पोस्ट है, इसमें एग्ज़ाम है और प्लस इंटरव्यू है। तो एग्ज़ाम जो है वो 160 मार्क्स का है और इंटरव्यू जो है वो है 40 मार्क्स का। और एग्जामिनेशन की जो टाइमिंग है वो 3 घंटे की है। इसमें जो क्वेश्चंस के जो सेक्शन दे रखे हैं वो दिया हुआ है जनरल इंग्लिश 10 क्वेश्चन है, जनरल हिंदी 10 क्वेश्चन है, general knowledge and current affairs 10 number, logical reasoning, computer literacy और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड टेस्ट, इन सब के 10-10 क्वेश्चन हैं। एकेडमिक इसके 30 क्वेश्चन हैं और एडमिनिस्ट्रेशन एंड फाइनेंस इसके 70 क्वेश्चन हैं। इस प्रकार टोटल क्वेश्चन जो है वो 160 क्वेश्चन है। आगे अपन देखें सेम इसी प्रकार से VICE PRINCIPAL के अंदर है, या आप डिटेल देख सकते हो। NOTIFICATION, NOTIFICATION का लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। इसके अलावा जो अपन देखें PGT, PGT का अपने सबसे इम्पोर्टेंट है, जो भी अपने जैसे जो फ्रेंड्स से जो तैयारी करते हैं PGT की ख़ास तौर से, उनमें 160 मार्क्स और प्लस इंटरव्यू है 40 मार्क्स का। इसमें जनरल इंग्लिश और general Hindi 10-10 marks, general knowledge and current affair 10 marks और एनालिटिकल एबिलिटी जो है वो 15 marks, numerical ability 10 marks और कंप्यूटर लिटरेसी 5 मार्क्स। इसके अलावा इसमें देखें टीचिंग एप्टीट्यूड एंड पेडागोजी जो 20 मार्क्स की है और अपना जो बायो सब्जेक्ट है, जैसे फिर अभी अलग-अलग सब्जेक्ट की बात करें, जैसे मैं बायोलॉजी की बात करूं तो जो भी स्टूडेंट्स है जो बायोलॉजी से अप्लाई करेंगे तो उसके बायोलॉजी के सब्जेक्ट से रिलेटेड कितने आएंगे, 80 क्वेश्चन आएंगे, तो टोटल 160 क्वेश्चन होते हैं इसमें। और टाइमिंग वही रहेगी, 3 घंटे का टाइम रहेगा। इसके अलावा इसी प्रकार से TGT के बारे में भी दिया हुआ है। तो ये अपना पेपर के बारे में है। और इसमें जो नेगेटिव मार्क्स है वो 0.25 दिया हुआ है। कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम है। टाइमिंग मैंने आपको बता भी दी थी, 2 शिफ्टिंग में की जाएगी, 9 से 12 और 3 से 6।
जैसे इसमें दे रखी है कि अलग अलग जो पोस्ट है उसमें एज क्राइटेरिया और क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया जो है वो दिया गया है। तो ये अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप जिस पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हो वो आप अपनी अपनी क्वालिफिकेशन इसमें देख सकते हैं कि कौन सी किसके लिए। लेकिन कम सबसे पहले तो जो मास्टर डिग्री है वो तो सबसे इम्पोर्टेंट है, प्लस बीएड है और उनके साथ में उनके जो एक्सपीरियंस है वो इनके साथ में दिया गया है। जैसे अपन PGT की बात करें, two year integrated post graduate course और 50 मार्क्स होना चाहिए, या फिर अपन कहीं मास्टर डिग्री होनी चाहिए 50% मार्क्स की, और PGT में इंग्लिश लिटरेचर, या फिर अपन सभी करें जैसे बायोलॉजी की बात करें अपन तो बायोलॉजी में जो पीजी है वो सब्जेक्ट में होनी चाहिए, इस प्रकार से दी गई है। जैसे botany, zoology, life science, bioscience, genetics, microbiology, biotechnology, molecular biology, plant physiology, provided they have study botany and zoology at graduation level. कि पीजी इन किसी भी सब्जेक्ट में से हो, लेकिन ग्रेजुएशन लेवल के ऊपर बोटनी और जूलॉजी सब्जेक्ट कंपलसरी होनी चाहिए। इस प्रकार से ये बायोलॉजी के लिए एलिजिबिलिटी है। ये TGT के लिए एलिजिबिलिटी है कि बैचलर डिग्री हो, इसके अलावा TGT हिंदी इंग्लिश हो, इसके अलावा अपने इसकी जो भी कैंडिडेट जो अप्लाई करना चाहते हैं वो अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। और इसमें जो एज लिमिट है वो 35 है और PGT में है वो 40 ईयर है, और एस सी एस टी के अंदर एज रिलैक्सेशन दिया गया है जो अलग अलग है, 5 ईयर या थ्री ईयर, थ्री ईयर्स का, जिसमें इसमें दिया गया है कि जो एस सी एस टी है उसको 5 साल का दिया गया है और जो ओ बी सी है उसको 3 साल का रिलैक्सेशन दिया गया है। तो ये जो रिलैक्सेशन है वो अलग-अलग दिया गया है, एस सी एस टी को 5 साल का है और ओ बी सी को 3 साल का है। और इसमें जो ये दे रखा है पर्सनल पर्सन जो भी हैं, डिसेबिलिटी वाले पर्सन हैं, वुमेन, उनकी दी गई है 15, 13 और 10 ईयर।
जैसे फ़ीस स्ट्रक्चर मैंने पहले भी बताई थी आपको, जो PRINCIPAL VICE PRINCIPAL की जो है वो फ़ीस स्ट्रक्चर 2000 है, जबकि PGT और TGT की है वो 1500 है। इसमें दे रखा है important fee relaxation, no fee is required to be pay by candidate belong to S C S T P W D categories. तो जो एस सी एस टी के कैंडिडेट्स हैं उनके लिए किसी भी प्रकार की फ़ीस स्ट्रक्चर नहीं है। Hence the step for the payment fees will not be applicable to them into online application. अगर वो अपनी कैटेगरी जो है वो एस सी एस टी डालते हैं तो किसी प्रकार की पे का कॉलम सामने नहीं आएगा, तो क्योंकि इसमें रिलैक्सेशन दिया गया है एस सी एस टी को। आपने इसमें देखें अलग-अलग स्टेट के अंदर कैटेगरी वाइज इसमें दिया गया है, सब्जेक्ट वाइज कि कौन से सब्जेक्ट में कितनी किस, कितनी वैकेंसी जो है वो सामने है। जैसे अपन राजस्थान का देखें, जैसे इसमें दिया गया है state wise list of vacancy as per reservation roster. तो इसमें जो वैकेंसी दी गई है वो अलग-अलग दी गई है, जैसे आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, झारखंड। तो इसमें जो PRINCIPAL की पोस्ट है वो अलग से दी गई है, जैसे 14 है, 37 है, 17 है, 1 है। इस प्रकार से VICE PRINCIPAL की पोस्ट अलग-अलग अपने अपने जो स्टेट है उनके अलग-अलग दी गई है। जैसे पोस्ट ग्रेजुएशन की छत्तीसगढ़ के अंदर 135 पोस्ट है और TGT की 323 है। इस प्रकार से अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग वैकेंसीज़ के जो है वो या इनकी जो नंबरिंग है वो ज़्यादा है, यह देख सकते हैं अपन। तो टोटल जो है कितने स्टेट के अंदर दिया गया है, ये 16 स्टेट के अंदर ये वैकेंसी अवेलेबल है, जिसमें से अपन देखें राजस्थान के अंदर देखें तो राजस्थान के अंदर PRINCIPAL की जो है वो 16 है, VICE PRINCIPAL की 11 है और जो PGT है 102 है और TGT है वो 170 या 187 है और टोटल वैकेंसी देखें राजस्थान में तो 316 है। इस प्रकार से राजस्थान के जो भी कैंडिडेट्स हैं या किसी भी स्टेट के कैंडिडेट्स हो, ज़्यादा से ज़्यादा अपनी वैकेंसी देखें या वो किसमें एलिजिबल क्राइटेरिया के अंदर आते हैं तो वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। राजस्थान वाले ख़ास तौर से जो भी स्टूडेंट्स हैं या जो फ्रेंड्स हैं जो PGT में बायोलॉजी से तैयारी कर रहे हैं, वो भी अपनी वैकेंसी बायोलॉजी में देख सकते हैं। ये कैटेगरी वाइज अलग अलग दे रखा है, जैसे ये आंध्र प्रदेश का दिया हुआ है तो वो अपनी कैटेगरी वाइज अपनी अपनी पोस्ट देख सकते हैं। अपन इसमें देखते हैं राजस्थान की। जैसे ये राजस्थान की वैकेंसी की पोस्ट है, इसमें अपन बायोलॉजी की देखें तो बायोलॉजी की कितनी पोस्ट है, 15 पोस्ट टोटल है PGT की, जबकि PRINCIPAL की कितनी है, 16 है, VICE PRINCIPAL की 11 है। इस प्रकार से ये अलग-अलग पोस्ट दी गई है। तो बायोलॉजी वाले जो भी कैंडिडेट्स हैं वो 15 पोस्ट है इसमें अप्लाई कर सकते हो। तो इस प्रकार से अपना जो कंप्लीट, अ, NOTIFICATION है उसके बारे में अपन ने देख लिया है। और जो भी कैटेगरी, जो भी कैंडिडेट है अलग-अलग जो सब्जेक्ट वाइज अपना देखना चाहते हैं वो भी देख सकते हैं कि कौन से स्टेट से बिलोंग करते हैं और क्या उनका क्राइटेरिया है, क्या उनके क्वालिफिकेशन है या किस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए वो एलिजिबल है, तो वो अप्लाई कर सकता है। मैंने आपको कंप्लीट डिटेल बताई है। थैंक यू फ्रेंड्स। और किसी भी प्रकार की इसमें डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। Thank you friends.